Ramzan special street style dahi chana chaat की recipe इस वीडियो में बताएंगे। एक कप उबले हुए चने हैं ये और इसको हमने अच्छी तरह से गला लिया है। अब इसके अंदर हम मसाले डालेंगे, जिसमें ज़ीरा डाला है एक टीस्पून, एक टेबल स्पून भर कर डालना है चाट मसाला, एक टीस्पून काला नमक। अच्छा, जो सादा नमक है वो डालकर हमने चनों को ऑलरेडी बॉईल किया हुआ है, तो हमने फ्लेवर के लिए इसके अंदर काला नमक डाला है। एक टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्चें डालेंगे और एक टीस्पून इसमें डाल देंगे चीनी, पिसी हुई चीनी। आप हैरान हो रहे होंगे चनों के अंदर चीनी का क्या काम है, मगर ये एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट है स्ट्रीट स्टाइल चना चाट बनाने के लिए। आपने इसमें चीनी ज़रूर ऐड करनी है, जिससे जो सारे मसाले होंगे उनका फ्लेवर बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा। अच्छा, अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है खीरा, आधा कप खीरा चॉप करके डाल दिया है और आधा कप अनियन यानी प्याज चॉप करके डाल दिया और आधा कप ही इसके अंदर टमाटर चॉप करके डाल देंगे। अब इसके अंदर हम डालेंगे इमली का पल्प, जो कि दो टेबलस्पून इमली का पल्प है और गाढ़ा है, ये रनी कंसिस्टेंसी नहीं है इसकी, ऐसे ही डालना है आपने भी। और अब इसके अंदर हम शामिल कर देंगे एक कप दही। अब इन तमाम अज्जा को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और आप इस स्टेज पर इसमें हरा धनिया भी ऐड करें, और मैं हरा धनिया ऊपर से डालना भूल गई हूँ, तो आपने इधर ऐड करना है। तो अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद आपने इसको सर्व कर देना है। तो हमारी बहुत ही झटपट और मज़ेदार स्ट्रीट स्टाइल dahi chana chaat रेडी है। ऊपर से दही डाल के और हरा धनिया डालकर सर्व करेंगे।